गर्मियाँ स्टार्ट हो चुकी हैं और आपके फेस पर, बॉडी पे और पूरी बॉडी पे जो है आपके पिंपल होना स्टार्ट हो गए हैं, अब ब्लिस्टर होना स्टार्ट हो गए, एक्ने की प्रॉब्लम हो गई है, टैनिंग होना स्टार्ट हो गई है। इन सबको हम ट्रीट कर सकते हैं। अपने काफ़ी सारे फेस पैक्स हमारे पास अवेलेबल अलग अलग साइट्स पर हैं अवेलेबल, लेकिन उनकी कॉस्ट जो है बहुत ज़्यादा हाई है। हम खरीदते भी हैं, जो लोग अफोर्ड कर सकते हैं वो अफोर्ड भी करते हैं, जो नहीं कर सकते वो भी आ, उनकी मजबूरी होती है क्योंकि उनको इन सारी चीज़ों को आ, जो है ट्रीट करना पड़ता है। तो काफ़ी सारे जो ब्रांड्स हैं, वयम हो गया, कामा आयुर्वेदिक हो गया, गुड वाइब्स हो गया, एन वाई वी हो गया, इन सब के पास बहुत सारे ऐसे फेस पैक्स हैं जो आपकी सारी प्रॉब्लम्स को रिड्यूस करते हैं, सारी प्रॉब्लम्स को प्रिवेंट करते हैं। तो लेकिन इन सब के जो प्राइजेस हैं, कोई आठ सौ रुपये का आ रहा है, कोई हज़ार रुपये का, कोई दो सौ तीन सौ रुपये में नॉर्मल नहीं है। काफ़ी सारी चीज़ों को मिक्सचर लेके एक अच्छा सा हमारा पैक बने, उसके लिए हमारे पास बजट नहीं है, लेकिन लेकिन हम इन सबको बहुत ही अच्छे अफोर्डेबल प्राइस में बना सकते हैं अपने ही घर पर। और काफ़ी सारी चीज़ें जो आपकी किचन में अवेलेबल होंगी और नहीं हैं तो आपके जो रेगुलर शॉप्स हैं उन पे मिल जाएंगी। आपकी जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं उन सबको ट्रीट किया जा सकता है एक सिंपल से पैक को। जो पैक आप बना, मैं आप लोगों से शेयर कर, करूँगी वो आप नॉर्मली अपने घर पे दो से तीन महीने तक का स्टोर करके रख सकते हैं और आप उसको कंटिन्यू 10 डेज चैलेंज है, मैं ये दे रही हूँ खुद खुद से आपको, और मैंने इसको यूज़ किया है। तो अगर आप इसको 10 डेज तक अप्लाई करके देखते हो तो आपकी जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं, अनक्लॉग पोर्स हो गए, एक्ने हो गया, पिंपल हो गया, blister, bumps, sun tanning, pigmentation की प्रॉब्लम, वो सारी ट्रीट हो जाएगी। उसके लिए आपको करना पड़ेगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब, और वीडियो पसंद आए तो लाइक, यूजफुल लगे अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर भी कर दीजिएगा, जिससे क्या है मेरे लिए मोटिवेशन मिले और आप लोगों को आपका प्रॉब्लम का ट्रीटमेंट मिले। तो उसके लिए आपको करना पड़ेगा, सबसे पहले लेनी पड़ेगी मूंग दाल। मूंग दाल एक एंटीऑक्सीडेंट है जो कि विटामिन सी से भरपूर है, जो आपके फेस की सारी प्रॉब्लम्स को रिड्यूस करती है। आपके एक्ने हो गए, पिंपल हो गए, ब्लिस्टर्स हो गए, सन टैनिंग की प्रॉब्लम है वो भी इंक्लूडेड है। आपके छोटे छोटे हेयर्स हो जाते हैं आपके बालों आ, मतलब फेस पे, उसको भी काफ़ी हद तक ट्रीट करती है। और मूंग दाल आपके घर में किचन में नॉर्मली आपको मिल जाती है। उसके बाद है सेकंड इंग्रेडिएंट जो है मूंग दाल को आप सिंपली एक पैक बना के भी यूज़ कर सकते हैं, जो आपकी एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज़ को भी रिड्यूस करता है। आपके फेस पे झुर्रियाँ पड़ना स्टार्ट हो गई हैं, आपकी एज होती जा रही है और आपके फेस पे झुर्रियाँ नॉर्मल भी लोगों के पड़ जाती है झुर्रियाँ स्ट्रेस लेने से, उसको भी ट्रीट करती है। सेकंड हम यहाँ यूज़ करेंगे ओट। ओट्स क्या करता है, आपकी जो ड्राई स्किन वाली फ्लैकीनेस है उन सबको ट्रीट करता है, आपके मॉइस्चराइज़र का वर्क करता है, क्लींजर का वर्क करता है, आपकी जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं उन सबको ट्रीट करता है। एक मैं बोल सकती हूँ ओट्स जो है आपकी स्किन की डर्ट को क्लीन करता है, ऑयल बैलेंस करता है। आपकी ये टी जोन एरिया होता है, इसमें सबसे ज़्यादा ऑयल है। अगर आप कॉम्बिनेशन स्किन है तो, अगर आप जो ऑयली स्किन है उनके तो पूरे फेस पे रहता है। आप सुबह मॉर्निंग में उठते हैं और उसके बाद आपके जो अराउंड द नोज़ ये रहता है, बहुत ज़्यादा ऑयल होता है। सिंपल आप ओट्स का पैक बना के यूज़ करेंगे तो ये सब चीज़ें ट्रीट हो सकती हैं। ओट्स क्या करता है, रिड्यूस इन्फ्लामेशन को भी रिड्यूस करता है। उसके बाद मैं थर्ड, थर्ड जो रहूँगी इंग्रेडिएंट लूँगी वो, हाँ, ओट्स जो लेने, रोल्ड ओट्स आते हैं, उनको आप नॉर्मली एक कप लेना है और एक कप ही आपको मूंग दाल लेनी है। इन दोनों को बैलेंस करके, मतलब इन दोनों को अच्छे से ग्राइंड कर लेना है, एक, एक आपको पाउडर बना लेना है और इस पाउडर को किसी भी स्टोर जार में स्टोर करने के लिए रख लीजिए। इसमें हम यूज़ करेंगे दो से तीन स्पून जो है नीम की पाउडर। अगर आपके पास नीम पाउडर है, मैं यहाँ एल्प्स गुडनेस का यूज़ कर रही हूँ। एल्प्स गुडनेस के प्रोडक्ट्स काफ़ी अच्छे हैं, नेचुरल हैं, लेकिन थोड़े से महंगे पड़ जाते हैं। अगर आप वो नहीं लेना चाहते तो नीम की पत्तियाँ जो होती हैं, अभी काफ़ी अच्छा मौसम हो रखा है, धूप भी बहुत अच्छी आती है, तो नीम की पत्तियों को अच्छे से सुखा के ड्राई करने के बाद उनका पाउडर बना के आप स्टोर करके रखिए। तो नीम क्या करता है, एंटी एक्ने की प्रॉब्लम वो रिड्यूस करता है, इन्फ्लामेशन हो जाती है उनको रिड्यूस करता है। आपके फेस पे छोटे मोटे जो एक्ने हो गए, पिंपल हो गए, इन्फ्लामेशन हो जाती है, उसको रिड्यूस करता है। नेक्स्ट चीज़ मैं यहाँ यूज़ करूँगी वो है orange peel powder. Orange peel powder भी अगर आपके पास संतरे खाते हो, उनकी छिक्कल को आप सुखा के उसका भी पाउडर बना सकते हो। अगर आपके पास एल्प्स गुडनेस का नहीं है या किसी और ब्रांड का नहीं है तो ये भी आपके सिट्रिक एसिड प्रोवाइड रहता है आपके ऑरेंज पील में। तो ऑरेंज का पील जो है आप उसको सुखा लीजिए, उसका पाउडर बना लीजिए। तो सिट्रिक एसिड आप जानते हो विटामिन सी वाले जितने भी प्रोडक्ट होते हैं वो एक्ने को ट्रीट करते हैं। इन इसको भी मैं एक से डेढ़ चम्मच यूज़ करूँगी क्योंकि मैं इसको टेन डेज़ के लिए बना रही हूँ। आप ज़्यादा दिन के लिए बना के स्टोर करके रख सकते हैं दो से तीन मंथ तक। तो मैं इसको इसके बाद मैं जो यूज़ करूँगी बेसन। बेसन आप सब जानते हो ऑयल बैलेंसिंग है, ऑयल बैलेंस करता है। सबसे पुराना जो रहता है आपका बेसन, और ऑयल बैलेंस करता है, आपकी स्किन को सूथन करता है, एक तरीके से क्लीन और क्लियर स्किन बनाता है, क्लींजर का वर्क करता है। तो ये सब हमारा बेसन करता है। उसके बाद मैं यहाँ चंदा, चंदन पाउडर यानी सैंडलवुड का पाउडर, अगर आपके पास चंदन वाली लकड़ियाँ है, सैंडलवुड है, उसको पीस कर आप नॉर्मल इसको स्टोर करके रख सकते हैं। तो एक से डेढ़ चम्मच मैंने यहाँ पे सैंडलवुड यूज़ कर रही हूँ। उसके बाद जो है यूज़ कर रही हूँ अम्बा हल्दी। अम्बा हल्दी नहीं है तो जो आप यूज़ करते हैं हल्दी, उसको यूज़ कर लीजिए। इन सबको मैं क्या करूँगी, मिक्स कर लूँगी। और आप जो एक दो इंग्रेडिएंट जैसा आपका हो गया रोज़ पाउडर हो गया, रोज़ कर सकते हैं। और इन सबको मैं क्या करूँगी, मिक्स करके एक अच्छे से कंटेनर में, एयर टाइट कंटेनर में रख लूँगी। और जब भी मैं इसको यूज़ करूँगी, जब भी आपको यूज़ करना है तो एक से डेढ़ चम्मच आप इसको लीजिए और इसमें पानी या फिर दूध, कच्चा दूध लेंगे तो ज़्यादा बेनिफिट रहेगा, लेकिन सुबह सुबह कच्चा दूध नहीं मिल पाता तो इसको पानी में या फिर हल्दी में सॉरी हनी में इसको मिक्स करके आप अप्लाई करेंगे। आप टेन डेज तक इसको अप्लाई कीजिए। ऐसा cleanser अगर आप फेस वॉश यूज़ करते हैं, फेस वॉश की जगह इसको यूज़ कीजिए। सुबह उठिए, इसको एक चम्मच अपने हाथ पे ले लीजिए और इसको अच्छे से रब करके अपने फेस पे लगा के इससे फेस वॉश करके देखिए, आपकी जितनी भी प्रॉब्लम्स है वो सारी रिड्यूस होना स्टार्ट हो जाएंगी। एक साथ तो नहीं बोलूँगी, लेकिन धीरे धीरे सारी प्रॉब्लम्स आप ट्रीट होंगी और आपको इंस्टेंटली रिजल्ट देखने को मिलेंगे। इसमें फेस फेस वॉश में क्या रहता है, हमारा फॉर्म बनना स्टार्ट हो जाती है, यानी जो झाग बनना स्टार्ट हो जाता है। जो लोग झाग आ, बन जाता है वो फेस वॉश यूज़ करते हैं, तो आप यहाँ पे कोई भी नॉर्मल साबुन ले लीजिए, उसको मेल्ट करके ये सारा मिश्रण उसमें आ, मिला के और उसको स्टोर करके रख सकते हैं। लेकिन मैं यहाँ पे सूखा पाउडर ही यूज़ करूँगी क्योंकि मैंने इसको स्टोर करके रखना है। एक चम्मच सुबह डेली, सुबह शाम जिस टाइम आप इसको अप्लाई करना चाहते हो, इसको अप्लाई करने से पहले एक से डेढ़ चम्मच आप निकालिए और इसमें आप दूध दूध, दही या फिर हनी या फिर पानी, सादा पानी में भी आप इसको मिक्स करके अपने फेस पे अप्लाई करिए और आप इसका रिजल्ट देखेंगे, काफ़ी अच्छा रिजल्ट है। ओट्स आपका स्क्रबर का भी वर्क करता है, जो आपकी डर्ट्स को, पॉल्यूट्स को, को इस सारी रिड्यूस करता है। ऑरेंज पील पाउडर आपकी जो डर्ट है पीलिंग ऑफ करती है, आपकी लेयर्स को, डर्ट स्किन, डर्टी स्किन को रिमूव करती है, अनक्लॉग्ड पोर्स करती है। जो क्लॉग्ड हो जाते हैं, पसीना बहुत आता है इस टाइम पे, गर्मियों में हमें पसीना आना स्टार्ट हो गया, इस जिसकी वजह से हमारे पोर्स हैं वो क्लॉग्ड हो गए। क्लॉग्ड होने की वजह से उनमें अच्छे से एयर नहीं जा पा रही, हमारी एयर एक्सचेंज नहीं हो पा रहा, अच्छे से ऑक्सीडेशन नहीं हो पा रहा हमारे फेस का। तो क्या है, वो जो गंदगी है हमारी स्वेट के थ्रू निकलती है, एक्ने के थ्रू निकलती है। तो ये सारी चीज़ें हम करेंगे रेगुलर बेस पे तो इसका रिजल्ट आपको ज़रूर मिलेगा। इस सबको स्टोर करके आप एक से डेढ़ महीने तक रख सकते हैं, आप ज़्यादा भी बना सकते हैं, कम भी बना सकते हैं। इन सबको स्टोर करके रखिए और आप लोग इसका रिजल्ट आप खुद देखेंगे। तो आज की वीडियो यहीं ख़त्म करते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना, share करना, और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, जिससे क्या है मुझे नई वीडियो बनाने का मोटिवेशन मिलता है और आप लोग के साथ share करने का। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, love you all, take care.